टाइम था 13 दिसंबर उन्नीस सौ छियानवे का, जब एक व्यक्ति अपनी फैक्ट्री से निकलता है काम वगैरह अपना पूरा कर लेने के बाद, और ये आज कुछ ज़्यादा ही लेट हो गया था और यही कारण था कि इसे भूख भी काफ़ी ज़्यादा लग चुकी थी। तो यही बात सोचते हुए कि अपनी वो भूख किस तरीके से शांत कर सकता है, वो अपने घर की तरफ जाने लगता है। लेकिन घर पर जाने से पहले ही बीच में ही उसने एक फास्ट फूड का ठेला देखा। उसने देखा कि ये तो उसके दोस्त मैथनी का ठेला है और वो उसके पास जा पहुंचता है। वहां पर जाकर वो मैथनी को कहता है कि मुझे काफी ज्यादा भूख लगी हुई है, तो मेरे लिए एक बढ़िया सा बर्गर बना दे। उसका दोस्त बिल्कुल ऐसा ही करता है। वो बर्गर आराम से खाकर उसके पैसे वगैरह देकर वापस अपने घर पर आ जाता है। लेकिन इस घटना के करीबन दो दिनों बाद उसके दोस्त को इस बारे में पता चलता है कि मैथनी को तो पुलिस वाले उठाकर ले जा चुके हैं और क्यों वो उठाकर लेकर गए हैं, इन सारी ही चीजों के बारे में जब उसके मैथनी के दोस्त को पता चलता है तो वो अंदर तक दहल जाता है। उसे कुछ भी समझ नहीं आता है कि आखिरकार ये उसके साथ क्या बनी। और इस तरीके से परेशान होने वाला सिर्फ और सिर्फ मैथनी का एक दोस्त ही नहीं था, जबकि उस शहर के करीबन आधे लोग इस बात को लेकर परेशान हो गए थे कि हमारे साथ ये सब क्या हो गया। लेकिन इन सारी ही चीजों को हम लोग डिटेल से जानें कि आखिरकार ये लोग इतने परेशान क्यों हो गए थे। उससे पहले दोस्तों, मैं हूं नवीन और आप लोग देख रहे हैं bloody files का एक और नया एपिसोड। अगर अभी तक आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर bloody files को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि इसी तरीके के काफी सारे ट्विस्टेड केस मैं यहां पर लेकर आता रहता हूं। और इसी के साथ चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की story कि आखिरकार यहां पर हुआ क्या था। तो ये सारी ही कहानी शुरू होती है अमेरिका के मैरीलैंड से, जब 2 मार्च उन्नीस सौ तिरपन को जो मैथनी का जन्म हुआ। इसके माता-पिता इसका अच्छे से ख्याल नहीं रख पाते थे क्योंकि इनकी फैमिली काफी ज्यादा बड़ी थी। और जो दूसरी सबसे बड़ी दिक्कत थी वो ये थी कि इसकी माँ तो ड्रग्स का यूज किया करती थी और दूसरी तरफ अगर इसके पिता को देखा जाए तो वो पूरा का पूरा दिन शराब पीकर भंड रहा करते थे। हर टाइम वो शराब पीते, पैसे की जब भी जरूरत पड़ती तो वो अपने काम पर निकल पड़ते। ऐसा ही बिल्कुल इसकी माँ के साथ भी था। पूरा का पूरा दिन वो चरस गांजा वगैरह फूकती रहा करती थी और उसके अलावा जब उसके पास भी पैसे की कमी हो जाती तो वो काम ढूंढने के लिए निकल पड़ा करती थी। इसके माता-पिता की तो अपनी अपनी जिंदगी बिल्कुल सेट थी, लेकिन अगर मैथनी को देखा जाए तो ये तो अभी काफी ज्यादा छोटा था और ये कोई काम धंधा करके खुद के ऊपर ध्यान नहीं दे सकता था। और जो कुछ भी इसके माता-पिता इसे खिला दिया करते थे उसी से इसकी जिंदगी कट रही थी। लेकिन 1960 आते आते इसके पिता का एक्सीडेंट हो जाता है और उस एक्सीडेंट में इसके पिता ने अपनी जान गंवा दी। इसकी माँ पहले ही चरस गांजा लेकर पहले ही सेट रहा करती थी, लेकिन जब से उसके पति ने अपनी जान गंवाई थी उसने अपने बच्चों के ऊपर ध्यान देना बिल्कुल ही बंद कर दिया और अब तो वो हर टाइम ही सेट रहा करती थी। अपने काम पर भी वो जब जाया करती थी तो थोड़ा बहुत नशा पता करके वो अपने काम पर जाया करती थी। मैथनी के अलावा जो इनके परिवार में और इसके भाई बहन मौजूद थे वो भी सारे के सारे अपना अपना ख्याल रखा करते थे। तो मैथनी को भी अब इस बारे में पता चल चुका था कि उसे खुद के बारे में खुद ही सोचना होगा। और जैसे ही वो 18 साल का होता है तो वो जाकर मिलिट्री ज्वाइन कर लेता है। मिलिट्री में वो काफ़ी दिन बिताता है, लेकिन बीच में ही वो मिलिट्री को छोड़कर वापस अपने घर पर आ गया। अब उसके पास कुछ भी काम धंधा नहीं था तो उसने वही काम करना शुरू कर दिया जो कि उसके माता-पिता किया करते थे, और उनमें भी खास तौर पर जो उसकी माँ किया करती थी, यानी कि सूखे नशे अब वो करने लगा था। पूरा का पूरा दिन सेट वो रहा करता था। इसके अलावा अपने घर पर तो जाना उसने करीबन बंद कर ही दिया था। पूरा का पूरा दिन उन लोगों के साथ वो रहा करता था जो कि इस टाइम झुग्गी झोपड़ियों में रहा करते थे। पूरा का पूरा दिन सेट वो रहा करते थे, तो उन्हीं के साथ वो रहता, कहीं ना कहीं से पैसे का जुगाड़ कर लेता और उसके बाद पूरी रात उन्हीं के साथ वहां पर वो पड़ा रहता। कहीं पर भी फुटपाथ पर वो सो जाया करता था। सुबह उठते ही भीख मांगने निकल पड़ता या फिर छोटा मोटा काम जो कुछ भी उसे मिल जाता उसे करके वो अपने लिए ड्रग्स वगैरह खरीद लिया करता था। और इसी तरीके से जब उसकी ज़िंदगी बीत रही थी तो कुछ एक दिनों बाद उसे अक्ल आने लगती है और उसे ये बात लगने लगी कि इस तरीके से तो उसकी ज़िंदगी नहीं कटने वाली है, आखिरकार कितने दिनों तक वो अकेले अपनी ज़िंदगी बिताने वाला है। तो मुझे अब ये सारी ही चीज़ें छोड़ देनी चाहिए, थोड़ी मेहनत मजदूरी करनी चाहिए ताकि मेरे पास पैसे आ पाएँ और उसके बाद मैं शादी करके अपनी फैमिली आगे बढ़ा पाऊँ। तो यही सारी बातें सोचकर अभी भी वो नशा पता तो किया ही करता था, लेकिन और ज़्यादा पैसा कमाने के लिए वो वहीं पर मौजूद एक फैक्ट्री में जा पहुंचता है और वहां पर जाकर फैक्ट्री के मालिक को यह बात कहता है कि जनाब मुझे पैसे की ज़रूरत है और सबसे ज़्यादा ज़रूरत मुझे जॉब की है। तो कंपनी के मालिक को भी एक वर्कर की ज़रूरत थी जो कि इसकी फैक्ट्री में जो वे छोटी-छोटी गाड़ियां होती हैं एक सामान को दूसरी जगह पहुंचाने के लिए, उसके लिए ड्राइवर की ज़रूरत थी। और मैथनी को जब पूछा जाता है तो उसने कहा कि हाँ जनाब, मुझे ड्राइविंग काफ़ी अच्छे से आती है, मैं आपकी वो सारी ही गाड़ियाँ काफ़ी अच्छे से चला लूँगा। ये बात बोलकर उसे जॉब पर रख लिया जाता है और वो अगले काफ़ी दिनों तक वहाँ पर मेहनत करता है। उसके बाद उसकी मुलाकात एक लड़की से होती है। बाद में उन दोनों ने शादी कर ली और मैथनी का अब हर रोज़ का यही काम हो चुका था कि अपना जो कुछ भी थोड़ी बहुत उसे ड्रग्स लेनी थी वो लेता और उसके बाद वो अपने काम पर चला जाया करता था। समय बीतता रहता है और उसके बाद एक टाइम ऐसा भी आया जब उनके घर पर एक नन्ना मुन्ना मेहमान आ जाता है। अब उसका पूरा का पूरा फोकस इस बात पर रहा करता था कि मेरी फैमिली लगातार बड़ी होती जा रही है तो मुझे इनके लिए और ज़्यादा पैसा कमाना होगा। वैसे वो पहले ही अपना घर तो छोड़ चुका था, तो अब के खुद के रहने के लिए और अपनी वाइफ को रखने के लिए उसने एक छोटी सी गाड़ी को ले लिया था। वो ट्रक उसका कुछ इस तरीके का था कि इसी ट्रक में वो रहा करता था, इसी में से उसका सोने का जुगाड़ था, सारा का सारा उसने उस ट्रक को ही उसने अपना घर बना लिया था और उसके अंदर सारी की सारी सुविधाएं मौजूद थी। पहले तो जब वो अपने काम पर जाया करता था तो अपनी वाइफ को उस ट्रक में छोड़कर चला जाया करता था, लेकिन इस टाइम उनके घर पर एक बच्चा भी आ चुका था, तो उसकी वाइफ और उसका वो बच्चा इस टाइम उसके ट्रक में रहा करते थे। लेकिन जो मैथनी को अपनी पत्नी के बारे में नहीं पता था वो ये था कि जब वो पहले अपने काम पर जाया करता था तो वो ट्रक में अपनी पत्नी को अकेला छोड़ जाया करता था। उसे तो यही बात लगा करती थी कि उसकी पत्नी ट्रक में ही रहती होगी, लेकिन दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो वो भी मैथनी की माँ की तरह जैसे ही मैथनी घर से निकलता अपने काम पर वो जाता तो वो भी उसके पीछे पीछे निकल लिया करती थी और वहां पास में जो कोई भी पब वगैरह होता वहां पर जाकर वो भी नशा करने लग जाया करती थी। वैसे अब इनके परिवार में एक छोटा सा बच्चा आ चुका था, लेकिन मैथनी की पत्नी को उस बच्चे से इतना ज़्यादा कुछ लेना देना नहीं था, जिसके कारण वो उस बच्चे को ट्रक में यूं ही अकेला छोड़कर अपना नशा पता करने के लिए चली जाया करती थी। इस बारे में जब मैथनी को पता चलता है तो उसने अपनी वाइफ को धमकाना शुरू किया कि तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए। उसे जो कुछ भी वो समझा सकता था वो सारी ही बातें मैथनी उसे कहने लगता है और उसकी वाइफ ने भी यही बात कही कि चलो ठीक है, मैं आगे से अपने बच्चे का ध्यान रखने वाली हूँ। ये बात बोलकर मैथनी वापस दोबारा से अपने काम पर चला जाता है। लेकिन जब एक दिन मैथनी वापस अपने काम से लौटता है तो उसने आकर देखा कि इसका जो ये ट्रक का दरवाज़ा है ये इस टाइम खुला हुआ है और उसे कोई अंदाज़ा नहीं था कि आखिरकार ये खुला हुआ क्यों है, इसकी वाइफ कहाँ पर चली गई होगी। और जैसे ही उसने जाकर अपनी गाड़ी का उस ट्रक का दरवाज़ा खोला तो उसने जाकर देखा कि इसके अंदर ना तो इसकी वाइफ है ना इसका बच्चा है और जितना भी इस ट्रक में सामान मौजूद था जो कि अपनी ज़िंदगी बिताने के लिए वो लोग हर रोज़ यूज़ किया करते थे वो सारा का सारा सामान इस टाइम चोरी हो चुका है। तो वो वापस उस ट्रक से नीचे उतरता है और यहाँ पर आसपास में काफ़ी सारे और भी लोग रहा करते थे, होमलेस लोग जिनके पास घर नहीं था और इसी की तरह ट्रक वगैरह लगाकर या फिर तंबू लगाकर वो लोग यहाँ पर अपनी ज़िंदगी काट रहे थे। तो मैथनी ने जाकर उनसे पूछना शुरू किया कि भाई इस, इस तरीके से मेरी पत्नी यहाँ पर रहती थी, आखिरकार वो कहाँ पर चली गई। और उसके पड़ोसियों ने बताना शुरू किया कि भाई उसका बॉयफ्रेंड यहाँ पर आया था और यहाँ पर तुम्हारा जो ये ट्राला है इसके अंदर तुम्हारा काफ़ी सारा सामान था उस सामान के साथ साथ तुम्हारी बीबी हुई या फिर तुम्हारा बच्चा हुआ, उन सभी को लेकर वो यहाँ से जा चुका है। उसके पास भी एक ट्रक था और उसे यहाँ से गए हुए ज़्यादा देर नहीं हुई है। अगर तुम उसका पीछा करते हो तो हो सकता है वो तुम्हें पकड़ में आ जाए। वो इस तरफ गया है और उसके बारे में जो कुछ भी उसके पड़ोसी उसे बता सकते थे वो सारी ही बातें वो लोग उसे बता देते हैं। और उसके बाद मैथनी अपना ट्रक स्टार्ट करता है और उसी तरफ जाने लगता है जहां पर कि अब उसकी पूरी फैमिली गई हुई थी। तो जैसे ही वो ट्रक लेकर जाता है तो एक जगह ऐसी आ जाती है जहां से कि तीन रास्ते डिवाइड होते थे और उसे इस बारे में बिल्कुल भी नहीं पता था कि उनकी गाड़ी इनमें से किस रास्ते पर गई होगी। तो वो वहीं पर पास में खड़े हुए एक व्यक्ति से पूछने लगता है कि भाई इस, इस तरीके से यहाँ से एक ट्रक गया होगा, क्या तुमने उसे देखा है? और उस आदमी ने मना कर दिया कि मैं तो अभी-अभी यहाँ पर आया हूँ और मेरे आने के बाद तो पहली गाड़ी तुम्हारी ही आई है। और उसके बाद मैथनी काफ़ी ज़्यादा दुखी हो जाता है कि आखिरकार ये सब उसके साथ क्या हुआ, उसकी वाइफ भी गई, उसका सारा का सारा सामान गया और सबसे बड़ी बात उसका बच्चा भी अब उससे छीन चुका है। तो वो अपनी वाइफ को ऐसे ही तो नहीं छोड़ने वाला और वो अगले काफ़ी दिनों तक अपनी वाइफ को ढूंढता रहता है। एक बार उसे पता चलता है कि उसकी वाइफ नशा पता तो किया ही करती थी, तो वो एक पुल है और उस पुल के नीचे एक आदमी खड़ा होता है जो कि वो नशा बांटता है और उसके पास उसकी पत्नी अपना नशा लेने के लिए आती रहती है। तो वो वहीं पर उस पुल के नीचे ही जा खड़ा होता है और वहां पर खड़ा होकर वेट करने लगता है कि उसकी पत्नी जब भी इस व्यक्ति के पास आएगी तो वो उसे जाकर पकड़ लेगा। यही सारी बातें वो इस टाइम सोच रहा था, लेकिन अगले काफी देर तक वेट कर लेने के बाद भी उसकी पत्नी वहां पर नहीं आती है। और उसके बाद तो वो बंदा जो कि चरस गांजा वहां पर खड़ा होकर बेच रहा था वो वहां से जा चुका था। और उसके बाद मैथनी को वहां पर सिर्फ और सिर्फ दो व्यक्ति खड़े दिखाई दे रहे थे और मैथनी अपनी गाड़ी से नीचे उतरता है, उन दोनों के ही पास जाता है और उनके पास जाकर एक फोटो उन दोनों ही लोगों को दिखाने लगता है कि ये मेरी वाइफ है और क्या आप लोगों ने इसे कहीं पर देखा है। लेकिन ये लोग पहले से ही नशे में भंड थे, उन्हें इस बात से कोई मतलब नहीं था कि मैथनी उनसे क्या पूछ रहा है और इसे असल में तकलीफ क्या है। वो लोग अपने नशे में बिल्कुल सेट थे। मैथनी को वो लोग पूरे तरीके से इग्नोर कर देते हैं, लेकिन इस टाइम मैथनी को बहुत ज़्यादा गुस्सा आया हुआ था क्योंकि इसका पूरी की पूरी दुनिया ही उजड़ चुकी थी, इसकी फैमिली इससे दूर जा चुकी थी, जिसके चलते वो उन दोनों को ही पकड़कर उन्हें थोड़ा पीटने लगता है ताकि इनका थोड़ा नशा ढीला हो जाए और उसके बाद हो सकता है ये मेरी थोड़ी मदद कर दें। लेकिन वो लोग उल्टा मैथनी के ऊपर ही चढ़ने लगते हैं कि तूने हमें हाथ कैसे लगाया, नशे में तो वो लोग पहले से ही थे। वो मैथनी के साथ लड़ाई करने लगते हैं और मैथनी को अगर देखा जाए तो वो तो देखने में ही काफ़ी ज़्यादा भारी भरकम था, हाइट भी उसकी काफ़ी ज़्यादा बड़ी थी, जिसके चलते उसने उन दोनों का ही गला पकड़ लिया और वहीं पर गला घोंटकर उन्हें मार डाला। उसके बाद वो सोचने लगता है कि मैं और किससे पूछ सकता हूँ अपनी पत्नी के बारे में। और जब इस बारे में वो सोच रहा था तो उसने मुड़कर पीछे की तरफ देखा और उसने देखा कि यहाँ पर तो दो लाशें पड़ी हुई है। अब मैथनी परेशान तो पहले से ही था और और ज्यादा वो परेशान इन दो डेड बॉडी को देखकर हो जाता है। तो उन दोनों ही डेड बॉडी को उसे अब ठिकाने लगाना था, तो वो पास में ही जाता है उस पुल के और वहां पर एक बड़ा सा खड्डा खोदकर उन दोनों ही डेड बॉडी को उस खड्डे में डाल देता है। और इसके अलावा वो जाने लगता है एक दूसरी जगह पर जहां पर कि उसे अंदाजा था कि उसकी वाइफ वहां पर भी मिल सकती है। तो वहां पर भी जाने के बाद उसे अपनी वाइफ तो नहीं मिलती है, लेकिन वहां पर उसे एक प्रोस्टिट्यूट जरूर मिलती है जो कि अपने ग्राहकों की वेट में शायद उस टाइम खड़ी होगी। तो मैथनी उसके पास जाता है और अपनी वाइफ की फोटो दिखाते हुए ये बात पूछने लगता है कि क्या उसने उसकी पत्नी को देखा है, लेकिन वो प्रोस्टिट्यूट इसे पूरे तरीके से इग्नोर कर देती है और दूसरी तरफ जाकर वहां पर खड़ी होकर अपने ग्राहकों की वेट वो करने लगती है। तो मैथनी को अब ये लगने लगता है कि इस लड़की से मुझे पूछना तो है ही, तो चलो इसे थोड़ी बहुत मैं ड्रग्स दे देता हूँ और उसके बाद हो सकता है ये नशे नशे में मुझे कुछ बता दे। तो वो उसे अच्छे से ड्रग्स का नशा करवाता है, लेकिन नशा कर लेने के बाद भी वो मैथनी को कुछ भी नहीं बताती है। और उसके बाद मैथनी को गुस्सा आ जाता है और वो उसके गले को बिल्कुल उसी तरीके से पकड़ता है जैसे कि पिछले वाले उन दो लड़कों का पकड़ा था, और उसे भी वहीं पर गला घोटकर वो मार डालता है। अब उसे फिर से यही परेशानी होने लगती है कि मैंने गुस्से गुस्से में इसे भी मार डाला है, तो मैं अब इसे ठिकाने कैसे लगा सकता हूँ। तो वो उसे अपनी गाड़ी में डालता है और एक नदी किनारे ले जाकर वहां पर उसके सिर को उसके धड़ से अलग करके दो अलग-अलग खड्डे खोदकर वहां पर उसकी बॉडी को ठिकाने लगा देता है। लेकिन जब वो इस काम को अंजाम दे रहा था तो उसने देखा कि यहाँ पास से ही एक मछुआरा होकर गुजरा है और हो सकता है उसने इसे देख लिया होगा। वो जाकर बाद में पुलिस वालों को बता देगा और उसे पकड़ लिया जाएगा, जिसके चलते वो मछुआरे का पीछा करने लगता है और मछुआरे के पास जाकर उसे भी गला घोटकर यूं ही मार डालता है। इस टाइम वो कंफर्म नहीं था कि मछुआरे ने उसे देखा है या नहीं, लेकिन फिर भी उसने मछुआरे की जान ले ली और उसके बाद मछुआरे को भी उसने यूं ही एक खड्डा खोदकर वहां पर गाड़ दिया। अगले काफी दिनों तक वो यूं ही ढूंढता रहता है अपनी वाइफ को, अपने बच्चों को, लेकिन उसके हाथ कुछ भी नहीं लगता है। और उसके बाद एक टाइम ऐसा आया जब उसके अंदर फिर से तलब उठने लगती है कि एक टाइम ऐसा भी हुआ करता था जब मैंने एक ही दिन में चार लोगों को मार डाला था और जब मैंने उन्हें मारा था तो मेरा पूरा का पूरा गुस्सा शांत हो गया था और अब अगर देखा जाए तो मेरे अंदर काफी ज्यादा गुस्सा भरा हुआ है, तो मुझे अपना गुस्सा उतारना है। और इसके तौर पर वो कैथरीन नाम की एक लड़की को अपने पास बुलाता है। ये बात कहता है कि मुझे अपने ट्रॉलर में कुछ एक सामान रखना है, तो क्या प्लीज वो उसकी मदद कर पाएगी। वो इस बात के लिए तैयार हो जाती है, उसके पास आती है, लेकिन पास आने के बाद वो देखती है कि इसके पास तो कोई भी ऐसा सामान मौजूद है ही नहीं जो कि ये अंदर रख सके।
या फिर अंदर से ये बाहर निकाल सके। तो उसने जब उससे पूछना शुरू किया कि तुम सामान क्या अंदर रखना चाहते हो या फिर बाहर निकालना चाहते हो, तो मैथनी ने ज़बरदस्ती उसे पकड़कर अपनी गाड़ी में डाल लिया और उसके बाद उसका अंदर ही गला घोटकर वो उसे मार डालता है और उसके बाद उसे भी ले जाकर यूं ही कहीं पर भी गाड़ देता है। लेकिन अब उसे ये बात याद आने लगी थी कि काफ़ी साल पहले मैंने नदी किनारे एक लड़की को गाड़ दिया था और पता नहीं अब वो कैसी हालत में होगी, तो मुझे जाकर उसे भी संभालना चाहिए। जिसके चलते वो उस लड़की के शरीर के पास जा पहुंचता है और वहां पर जाकर खुदाई करने लगता है जहां पर कि उसने उसका सिर गाड़ दिया था। वो उसके सिर को वापस बाहर निकालता है। इस टाइम उसका जो सिर था काफ़ी हद तक डिकम्पोज हो चुका था, उसके अंदर इस टाइम कीड़े लग चुके थे और काफ़ी ज़्यादा बुरी हालत उसके सिर की थी। तो उसके सिर को निकालकर सबसे पहले तो वो अच्छे से साफ करता है और उसके बाद उसे खाने लगता है। जितना भी खाने का सामान उसे उसके सिर में मिला वो दिमाग वगैरह निकालकर वो खाने लगता है और खाते हुए उसने ये बात कही कि ये तो सच में ही काफ़ी ज़्यादा टेस्टी है और इसका मज़ा सिर्फ और सिर्फ मैं क्यों लूटूं, मेरे अलावा काफ़ी सारे और लोगों को भी इस बारे में पता चलना चाहिए। और इस टाइम तक मैथनी ने जो सबसे पहले दो बंदे मारे थे, पुलिस वाले उसकी इन्वेस्टिगेशन करते करते मैथनी तक आ पहुंचे थे और मैथनी को उन्होंने गिरफ्तार कर लिया और इसके ऊपर केस चलने लगता है। ये करीबन डेढ़ साल तक जेल में रहता है, लेकिन वो केस इसके ऊपर प्रूव नहीं हो पाया और यही कारण है कि इसे टाइम से पहले ही जेल से रिलीज कर दिया जाता है। लेकिन जेल में रहते हुए मैथनी के दिमाग में यही बातें चल रही थी कि वो बाहर जाकर अब क्या करने वाला है, क्योंकि लोगों को मारने में उसे मज़ा तो काफ़ी ज़्यादा आ रहा है। और इसी टाइम जब वो जेल से बाहर आ चुका था तो उसके दिमाग में ये बात आई कि मैं इसी तरीके से जब लोगों को इसी तरीके से कहीं पर भी गाड़ देता हूँ तो बाद में पुलिस वाले इन्वेस्टिगेशन अपनी करते हैं और मैं पकड़ा जाता हूँ, तो क्यों ना मैं कुछ ऐसा काम करूँ जिससे कि ये सारी की सारी डेड बॉडी ठिकाने भी लग जाएं और मेरे पास काफ़ी सारा पैसा भी आए। तो वो सबसे पहले तो उसी फैक्ट्री के मालिक के पास जाता है कि जनाब इस इस तरीके से मुझे अब फिर से नौकरी की ज़रूरत पड़ी हुई है। तो वो फैक्ट्री का मालिक भी यही बात कहता है कि हाँ भाई ज़रूर, तू वापस अपने इसी जॉब पर आ जा, यहाँ पर बैठकर तो आराम से ये गाड़ी चलाता रहा कर और फैक्ट्री के सामान को एक जगह से दूसरी जगह तू पहुँचाता रहा कर। ये सारी की सारी बातें वो जाकर फैक्ट्री के मालिक के साथ कर लेता है और इसके अलावा फास्ट फूड का एक रेस्टोरेंट भी खोल लेता है। अपने उसी ट्रक में आधा हिस्सा तो उसने फास्ट फूड के लिए बना दिया था, आधे में वो रहा करता था, जहाँ पर भी उसे ट्रक लेकर जाना होता आराम से वो लेकर चला जाया करता था। तो इसी टाइम जब उसने वो सारा का सारा रेनोवेट कर लिया था तो वो जाकर लोगों को इसी तरीके से मारने लगता है। वो एक प्रोस्टिट्यूट के पास जाता है, उसे जाकर अपने साथ अपने उसी ट्रॉलर में ले आता है और यहाँ पर लाकर उसे बड़े ही बेरहमी से मार डालता है। और उसके बाद जो कुछ भी उसके शरीर में ऐसा मांस था जिसे कि वो अच्छे से यूज कर सकता था, उस सारे ही मांस को काट लेने के बाद उसकी डेड बॉडी को वो कहीं पर ठिकाने लगा दिया करता था और काफ़ी हद तक उसके शरीर का मांस निकाल कर वो अपने डीप फ्रीजर में रख लिया करता था। और उसके बाद उसने बनाने शुरू किए बर्गर, वो भी इंसानी मीट के। टिक्की की जगह वो इंसानी मीट का यूज़ किया करता था और धीरे धीरे कर अलग अलग तरीके के जब वो मसाले डाला करता था, अलग अलग तरीके के उसके अंदर बटर वगैरह डालकर लोगों को सर्व किया करता था, तो खाने वाले लोगों को ये काफ़ी ज़्यादा पसंद आया करते थे। बहुत सारे लोग तो ऐसे मौजूद थे जो कि उस बर्गर को खाकर ये बात कहते कि यार तेरा बर्गर थोड़ा अजीब तरह का है। वो ये बात कह देता कि मैंने एक नया ट्राई किया है, हो सकता है आप लोगों को पसंद आए, तो मैंने वो वो मटेरियल इस बर्गर में डाल रखा है। और उसके बाद लोगों को वो पसंद आने लगता है। अक्सर उसकी दुकान पर अब भीड़ लगने लगी थी और जब भी उसके बर्गर ख़त्म होते तो वो बेकरी पर जाता, अपने वो डबल रोटी ले आया करता था वो। और दूसरी तरफ जब भी इंसान ख़त्म होते तो वो जाकर किसी भी प्रोस्टिट्यूट को अपने साथ ले आया करता था। और उसने करीबन 10 से 12 महिलाएं ऐसी मौजूद थी जिन्हें कि अपना शिकार बनाया, लेकिन आखिरी वाली जो महिला थी वो उसकी दोस्त ही थी। दरअसल उसे कोई भी प्रोस्टिट्यूट ऐसी नहीं मिल रही थी। उस दिन जब उसका सारा इंसानी मांस खत्म हो गया था तो उसने अपनी एक दोस्त को ही अपने घर पर बुला लिया। उसके बाद वो उसके साथ आराम से बैठकर नशा पता करने लगता है और जब उस लड़की को थोड़ा नशा होने लगा था तो मैथनी ने ये बात सोची कि अब मुझे इसे चीर डालना चाहिए और इसके तौर पर वो उसके गले को पकड़कर अपने ट्रेलर के एक कोने में लगा लेता है। लेकिन वो लड़की अपने आप को बचाना चाहती थी, इस टाइम पूरे नशे में वो नहीं हुई थी, जिसके चलते वो वहां साइड में ही रखे हुए एक भारी से ऑब्जेक्ट को उसके सिर पर दे मारती है। वैसे तो मैथनी काफ़ी ज़्यादा हैवी था, इसमें काफ़ी ज़्यादा वजन था, साढ़े छः फुट के लगभग ये था, तो वो ऐसे तो किसी के काबू में नहीं आने वाला था। लेकिन वो भारी सा ऑब्जेक्ट जब इसके सिर पर लगता है तो वो एक बार तो बौखला जाता है और इतना ही मौका उस लड़की को यहाँ से भागने के लिए काफ़ी था। वो सीधा का सीधा भागकर पुलिस स्टेशन जाती है और वहां पर सारी की सारी जाकर बातें बताने लगती है कि मैथनी ने उसे मारने से पहले ये सारी की सारी कहानी बताई थी कि आज से पहले भी वो काफ़ी सारी महिलाओं को यहाँ पर बड़े ही बेरहमी से मार चुका है और आज इसका नंबर है। तो पुलिस वाले मैथनी के पास आते हैं, उसे गिरफ्तार कर लेते हैं और उसे अपने साथ ले जाते हैं। और वहां पर जाने के बाद जब उससे पूछताछ की जाती है तो मैथनी ने बिना कुछ छिपाए पुलिस वालों को सारा कुछ बताना शुरू किया। उसने बताया कि जनाब, मैंने ये सारी की सारी चीज़ें शौकिया शुरू नहीं की थी, पहले तो मैंने अपनी वाइफ के चलते इस इस तरीके से ये कांड किया था, लेकिन बाद में महिलाओं के प्रति मेरा गुस्सा काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है क्योंकि मेरी माँ ने भी मेरा ख्याल नहीं रखा। दूसरी तरफ अगर मेरी वाइफ को देखा जाए तो वो मुझे छोड़कर जा चुकी थी, और उन दो लड़कों के बारे में या फिर उस फिशरमैन के बारे में बात की जाए तो उसके लिए आज भी मुझे धोखा लगा हुआ है कि मुझे उन्हें नहीं मारना चाहिए था। उन बेचारों की तो कुछ गलती थी ही नहीं। और उसके बाद उसने सारी ही कहानी अपनी डिटेल से पुलिस वालों को बतानी शुरू की कि जनाब काफ़ी साल पहले से ही मैं ये सारे कांड करता आ रहा हूँ। लेकिन 15 दिसंबर उन्नीस सौ छियानवे को पुलिस वालों ने इसे गिरफ्तार कर लिया था और उसके बाद वो बता रहा था कि मैंने किसी प्रोस्टिट्यूट को नहीं छोड़ा, अगर कोई लड़की मेरे साथ आना चाहती थी मेरे साथ तो वो आ जरूर गई, लेकिन वो कभी भी वापस मेरे घर से नहीं गई थी, क्योंकि वो काफ़ी सारे लोगों के पेटों में इस टाइम जा चुकी थी। और बहुत सारे लोग ऐसे मौजूद थे जो कि मैथनी की दुकान से काफ़ी सारे बर्गर आज तक खा चुके थे। और जैसे ही इस बारे में उन लोगों को पता चलता है तो उन लोगों की हालत ख़राब होने लगती है कि हम लोगों ने कोई नॉर्मल बर्गर नहीं खाया था, जबकि एक इंसानी मीट से बना हुआ बर्गर खाया था। और यही कारण था कि इसका जिस जिसने भी बर्गर खाया था इस शहर में उन सारे ही लोगों की हालत ख़राब होने लगती है। और उसके बाद मैथनी के जब ऊपर जब केस चलने लगता है तो मैथनी ने जज से ये बात कही कि जनाब मैं पहले ही आपको वार्न कर दूं कि प्लीज़ मुझे फांसी की सज़ा दे दीजिएगा, नहीं तो मुझे पूरा विश्वास है कि जैसे ही आप लोग मुझे वापस जेल से रिहा करेंगे तो मैं बाहर जाकर सुधरने वाला बिल्कुल भी नहीं हूँ। और इसी तरीके के काफ़ी सारे और कांड आप लोगों के सामने आ सकते हैं। लेकिन जब उसके सारे ही केसों को अच्छे से डिटेल से देखा जाता है तो उसे सिर्फ और सिर्फ उम्र कैद की सज़ा सुनाई जाती है। लेकिन बाहर दूसरी तरफ काफ़ी सारे लोग प्रोटेस्ट कर रहे थे कि इस बंदे ने पता नहीं हमें क्या-क्या खिला दिया, इसे तो सिर्फ और सिर्फ फांसी की सज़ा मिलनी चाहिए, जिसके चलते उसे दोबारा से फांसी की सज़ा दे दी जाती है। लेकिन फांसी की सज़ा के कुछ एक दिनों बाद ही उसकी सज़ा को दोबारा से उम्र कैद में बदल दिया जाता है। और 2017 में जब वो बासठ साल का था तो उसने जेल में ही अपनी जान गंवा दी। वैसे दोस्तों आप लोग इस केस के बारे में क्या सोचते हैं कि जो मैथनी की इस टाइम ये हालत हुई थी, इसका असल जिम्मेदार कौन था, मैथनी की माँ, उसकी वाइफ या खुद मैथनी? इसके बाद की मैथनी इस तरीके से इंसानी बर्गर बनाने लगा था। वैसे दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आज की story आप लोगों को कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर Bloody Files को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि इसी तरीके के काफ़ी सारे ट्विस्टेड केस मैं यहाँ पर लेकर आता रहता हूँ। और इसी के साथ दोस्तों आज का शाउट आउट विनय हर्षवर्धन को and write a beautiful comment to get a shout out in next video. बहुत जल्द मिलते हैं एक और नए ट्विस्टेड केस के साथ।